जिज्ञासु मित्रों, बहुत बहुत स्वागत है दिव्य सृजन में। आज इस वीडियो में हम आपको बताएंगे अग्निमय बुद्ध के विषय में कि यह अग्निमय बुद्ध जो पुस्तक रिलीज हुई है यह किस विषय पर है। एक समय था भारत में जब चारों तरफ बौद्ध धर्म का वर्चस्व था और प्रसार था। बौद्ध संप्रदाय बहुत ही विकसित था और इस देश के कोने-कोने में, विशेष करके उत्तर भारतीय राज्यों में, उत्तर भारतीय जनपदों में, वहाँ पर विशेष रूप से बौद्ध संप्रदाय की जो जनसंख्या थी वो बहुत ही सघन थी। तो प्रश्न ये उठता है कि ये बौद्ध भिक्षुक और बौद्ध मठ कहाँ विलुप्त हो गए और बौद्ध संप्रदाय कहाँ विलुप्त हो गया और किस कारण से विलुप्त हो गया, कैसे विलुप्त हो गया। तो यह जो ग्रंथ है अग्निमय बुद्ध कुछ ऐसी ही चर्चा करता है। सर्वप्रथम तो ये हमें समझना है कि गांव-गांव में एक समय पर, आज भी अगर आप अरुणाचल प्रदेश में जाएं, सिक्किम में जाएं, तो वहाँ पर आपको बहुत सारे बौद्ध मठ देखने को मिलेंगे। गांवों के अंदर भी छोटे-छोटे और बड़े-बड़े, बहुत बड़े-बड़े विशालकाय भी और छोटे बौद्ध मठ भी आपको देखने को मिल जाएंगे बड़े आराम से। लेकिन आज ऐसा क्यों नहीं है? लेकिन एक समय था जब सारनाथ, नालंदा, बोधगया, वैशाली, ये सभी बड़े-बड़े बौद्ध मठों के केंद्र थे। महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश के बहुत सारे क्षेत्र, और आज उनके अवशेष हमें मिलते हैं। अजंता एलोरा के रूप में हमें प्राप्त होते हैं, या फिर मुंबई के पास एलिफेंटा के गुफाओं में भी बौद्ध मूर्तियां प्राप्त होती हैं, बुद्ध मूर्तियां प्राप्त होती हैं। और फिर उत्तर भारत के कई राज्यों में अभी भी कई अवशेष हैं, लेकिन फिर भी हम देखते हैं कि जिस तरह से हमें इतिहास में मिलता है उस प्रकार से बौद्ध संप्रदाय का प्रसार आज नहीं दिखाई देता। आज लगभग विलुप्त प्राय ही हमें दिखाई देता है। तो ऐसा क्यों हुआ? बौद्ध संप्रदाय किस प्रकार से विलुप्त हो गया, किस प्रकार से गायब हो गया, इसके पीछे कारण कौन था, इतिहास क्या कहता है?
इन सबको जानने का प्रयास किया गया और इन सबको जानते समझते हुए इस ग्रंथ की रचना की गई, जिसको अग्निमय बुद्ध कहा गया है। अग्निमय बुद्ध ग्रंथ की रचना हुई। तो अग्निमय बुद्ध वास्तव में कुछ ऐसी ही कहानी है कि बौद्ध संप्रदाय क्यों विलुप्त हुआ, किस प्रकार से विलुप्त हुआ, जो एक समय पर पूरे भारत भूमि पर जिनका वर्चस्व था, पूरी भारत भूमि पर वैसे बुद्ध के उपदेश, बुद्ध की देशना आज भी है, लेकिन ऐसा क्या हुआ कि संप्रदाय विलुप्त होता गया। तो एक लंबी कहानी है, एक छोटी मोटी ये कहानी नहीं है या छोटी मोटी बात नहीं है कि हम एक वाक्य में या कुछ शब्दों में हम ये सारी बात आपको बता दें कि ऐसे ऐसे बौद्ध संप्रदाय विलुप्त हो गया। पहली बात तो यह है कि बौद्ध संप्रदाय के प्रति हमारी विचारधारा कैसी है, हमारी सोच कैसी है, क्योंकि राजनीति के कारण बहुत तरह की राजनीति प्रेरित विचारधाराओं से लोग ग्रसित होते हैं। सही अनुसंधान और सही बात पता ना होने के कारण जैसी राजनीति में चर्चा चलती है वैसे ही अवधारणा लोग बना लिया करते हैं कि शायद ऐसा ही था। लेकिन बौद्ध मत की स्थिति क्या थी, वास्तव में स्थिति क्या थी देश में, अलग-अलग समय में अलग-अलग परिस्थितियां थीं, तो किस समय में कैसी परिस्थिति थी इसको समझना भी जरूरी है। और आज वर्तमान में बौद्ध धर्म के प्रति हम कैसा दृष्टिकोण रखते हैं वह भी समझना जरूरी है। कहीं राजनीति प्रेरित विचारधारा तो हम नहीं रखते हैं। तो इन सभी बातों को ध्यान में रखते हुए इतिहास के ऊपर एक अनुसंधान करते हुए इस कथानक की रचना की गई है। यह एक उपन्यास के रूप में या कथानक के रूप में यह ग्रंथ, इस ग्रंथ की रचना हुई है जिसको हम अग्निमय बुद्ध कहते हैं। अग्निमय बुद्ध। तो इस पुस्तक का प्रकाशन हो चुका है, यह पुस्तक अपने अस्तित्व में आ चुका है। तो इस अग्निमय बुद्ध ग्रंथ को हम जानें, समझें और इसमें मुख्य रूप से बौद्ध संप्रदाय का पतन या बौद्ध संप्रदाय का विलुप्त होने की क्या प्रक्रिया थी उसको बताया गया है। कैसी परिस्थितियां, क्योंकि बुद्ध के बाद, बुद्ध के 300 वर्षों बाद बौद्ध संप्रदाय से में बहुत बड़ा विभाजन होता है। महायान, हीनयान, बाद में वज्रयान, बहुत सारे मतों और बहुत सारे विचारधाराओं का विकास होता है। शून्यवाद, विज्ञानवाद, बहु अनुमेयवाद, बाह्य प्रत्यक्षवाद, क्षणिकवाद, तो इस तरह से निरालंबनवाद, ऐसे बहुत सारे विचारधाराओं का प्रसार बौद्ध संप्रदाय में होता है। बहुत तरह के मठ बनते हैं, अनेकों संप्रदाय, एक संप्रदाय से अनेकों संप्रदाय बनते हैं।
लेकिन फिर इतिहास में कुछ ऐसा होता है कि बौद्ध संप्रदाय अपने आप विलुप्त होने लग जाता है। उसके विलुप्त होने के पीछे कारण क्या था, दार्शनिक कारण कौन से थे, ऐतिहासिक कारण कौन से थे, राजनीतिक कारण कौन से थे, इन सभी बातों को हमें समझना होगा। तब हमें जाकर, हाँ, वर्तमान में भी बौद्ध मत को लेकर चर्चाएं चलती हैं, राजनीति भी होती है, राजनीति भी होती है। लेकिन अगर हम इस इस पुस्तक को अगर हम पढ़ लेते हैं, यह जो पुस्तक है बौद्ध इतिहास के ऊपर और वैदिक इतिहास के ऊपर, वैदिक कर्मकांड का इतिहास किस प्रकार से कर्मकांड की विचारधारा ने फिर से अपने आप को पुनर्निर्मित किया, बुद्ध के प्रभाव से, शंकराचार्य के प्रभाव से और कई प्रभावों से, दूसरे योग योगियों के प्रभाव से जो है कर्मकांड बहुत ही गौण हो गया था, कर्मकांड की विचारधारा बहुत ही पीछे जा चुकी थी। लेकिन फिर से ये रिवाइव होता है, फिर से ये अपने आप को पुनर्जीवित करता है। और उसमें सबसे बड़ी भूमिका थी आचार्य कुमारिल भट्ट की। और आचार्य कुमारिल भट्ट ने यह कार्य बौद्धों से शास्त्रार्थ करते हुए का किया। तो आचार्य कुमारिल भट्ट का क्या प्रभाव पड़ा, कैसा प्रभाव पड़ा, उसकी पूरी गाथा और बौद्ध संप्रदाय के विलुप्त होने की जो गाथा है इतिहास में, और आज के समय में बौद्ध बुद्ध के नाम पर जो राजनीति चलती है या धर्म के नाम पर जो राजनीति चलती है, उसका इतिहास क्या है, कैसे है, हमें कैसे समझना चाहिए, इन सभी बातों पर विचार करने के लिए, इन सभी बातों को समझने के लिए इतिहास पर अनुसंधान करते हुए इस ग्रंथ की रचना की गई है, अग्निमय बुद्ध। ठीक है, कहानी षड्यंत्र और ब्रह्म हत्या की। तो अगर, क्योंकि अब इसके, इस पुस्तक के अध्ययन का सबसे बड़ा लाभ यह है कि आपको बौद्ध धर्म का वास्तविक स्वरूप समझ में आएगा। आज जिस प्रकार से बुद्ध के नाम पर या बौद्ध धर्म के नाम पर राजनीति चलती है, क्या वो उचित है? क्या वो उसका संबंध इतिहास से बिल्कुल वैसा ही है जैसी आज जिस प्रकार की मान्यता का प्रचार किया जा रहा है? तो हम किसी प्रकार की दुविधा में ना हो और एक वास्तविक स्थिति को समझ पाए, बौद्ध धर्म की वास्तविक स्थिति को। बुद्ध और बौद्ध इन दोनों में एक अंतर है, उस अंतर को भी हम समझ पाए कि बौद्ध होने में और बुद्ध में क्या डिफरेंस है, क्या अंतर है। ये सारी बातें बड़ी बारीकी वाली बातें हैं कि बुद्ध और बौद्ध में क्या क्या डिफरेंस हो सकता है, क्या अंतर हो सकता है। दोनों एक ही हैं? जी नहीं, एक नहीं है। तो इसलिए ये यह पुस्तक आपको एक इंसाइट देगा, एक रियलाइजेशन देगा, आपको एक एक अवधारणा और इतिहास में एक ऐसे ऐसा पॉइंट है हमारे इतिहास में जहाँ पर वैदिक कर्मकांड की पुनरावृत्ति होती है। वो फिर से अपने आप को पुनर्स्थापित करते हैं ज़्यादा मजबूती से, ज़्यादा अच्छे तरीके से। वो किस ढंग से हो पाती है, बौद्ध संप्रदाय का पतन किन कारणों से होता है, क्या किसी ने मरवा दिया सारे बौद्धों को? वो कोई कहता है कि पुष्यमित्र शुंग ने मरवा दिया, कोई कहता है सुधन्वा ऋषि ने मरवा दिया, कोई शंकराचार्य को दोषी बतलाता है, कोई कुछ कहता है, कोई कुछ कहता है। लेकिन वास्तविक ऐतिहासिक घटना क्या थी और किस प्रकार की क्रांति आई थी? एक वैचारिक क्रांति आई थी और उस वैचारिक क्रांति से एक सामाजिक क्रांति भी आ गई बाद में। तो वो सामाजिक क्रांति क्या थी, किस प्रकार से थी, समाज के लोगों की ज़रूरतें क्या थी, कैसे उनकी ज़रूरतें बदलती हैं और फिर जो है एक विचारधारा फिर से अपने आप को सामने लाती है, एक नई विचारधारा नए ढंग से वैदिक कर्मकांड का पुनरा पुनर्स्थापना होता है और प्रतिष्ठित होता है फिर से। तो किस प्रकार से सारी घटनाएं हैं और बौद्ध धर्म का पहले आंतरिक पतन होता है, वैचारिक पतन होता है बौद्ध संप्रदाय का, फिर बाद में इनके ऊपर अत्याचार भी होता है, यह भी बात सत्य है। लेकिन वो अत्याचार करने वाले कौन थे? बहुत सारे विचारकों ने, डॉक्टर बी आर आम्बेडकर, बहुत बड़े इतिहासकार डॉक्टर डी डी कोसाम्बी, इन सब ने इसके विषय में बहुत कुछ बताया। तो एक अनुसंधान पर आधारित यह ग्रंथ है, यह पुस्तक है। आपको बहुत कुछ इस पुस्तक के अंदर धर्म के नाम पर अधर्म का प्रसार कैसे होता है, अहिंसा के नाम पर हिंसा कैसे फैलती है और हिंसा का स्वरूप क्या है, सिर्फ भाषणबाजी से तो अहिंसा नहीं स्थापित हो जाएगी। तो इस प्रकार से बहुत सारी बातें एक संस्थानीय व्यवस्था में किस प्रकार से पाखंड, दंभ और हिंसा का माहौल बनना शुरू हो जाता है। तो इन सभी बातों को इतिहास की यह एक बहुत बड़ी क्रांतिकाल, एक बहुत बड़े क्रांतिकाल की गाथा है यह अग्निमय बुद्ध। और अगर आप इस पुस्तक को प्राप्त करना चाहते हैं तो ये पुस्तक प्रकाशित हो चुकी है, आप सीधा मुझसे इस पुस्तक को प्राप्त कर सकते हैं डायरेक्टली मुझसे। तो कैसे आपको प्राप्त करना है, आपको इस Whatsapp नंबर पर Whatsapp मैसेज करना है कि आपको अग्निमय बुद्ध पुस्तक चाहिए, मैसेज करना है। और मैसेज करने के बाद इस पुस्तक की जो कॉस्ट है रुपीज़ थ्री फिफ्टी है। इस नंबर पर, ये जी पे, फ़ोन पे या यूपीआई नंबर है, तो इस नंबर पर आप थ्री फिफ्टी रुपीज़, तीन सौ पचास रुपये आप पे कर कर आप फिर से जो है उसी नंबर पर आप मैसेज कर देंगे, Whatsapp नंबर पर 9661802459। आप इस पर मैसेज करेंगे अपनी डिटेल्स, अपना एड्रेस, तो बाई कुरियर ये पुस्तक जो है आपके घर पर पहुंच जाएगी। इसका शुल्क जो है तीन सौ पचास रुपये है और शुल्क जो आप तीन सौ पचास रुपये देंगे उसी में ये बाई कुरियर आपके घर पर पहुंचा दी जाएगी। ठीक है, तो आप इस पुस्तक का लाभ उठाने का प्रयास करें और इसमें बौद्ध दर्शन और वैदिक कर्मकांड की जो फिलॉसफी है, कर्मकांड का दर्शन क्या है, बौद्ध दर्शन क्या है, इन सब की बातें भी आपको बहुत अच्छे से समझ में आएंगी। और इतिहास में जो एक काल परिवर्तन से जो परिवर्तन आता गया धार्मिक स्थिति में या धर्म के इतिहास में, उन सभी को, उन सब की जानकारी भी आपको इस पुस्तक के माध्यम से प्राप्त होगी। तो ये पुस्तक में एक बड़ी कहानी है, एक कथानक है। कहानी कोई ऐसी कोई फिक्शन कहानी नहीं है, हिस्ट्री बेस्ड जो है, ऐतिहासिक जो हिस्टोरिकल फैक्ट्स हैं उन पर आधारित ये कहानी है। तो आपको इसका लाभ उठाना है तो आप इस पुस्तक को ज़रूर प्राप्त करें और इसको पढ़कर आप रोमांचित हो जाएंगे, क्योंकि यह एक कथानक के रूप में है और इसमें बहुत कुछ आपको मिलता है। इतिहास का ज्ञान, दर्शन का ज्ञान तो मिलता ही मिलता है, साथ में आपको कहानी भी मिलती है। षड्यंत्र, ब्रह्म हत्या की कहानी, किस प्रकार से हत्या का षड्यंत्र होता है, किस प्रकार से महत्वाकांक्षी लोग बुद्ध के मार्ग पर चलते हुए भी वो किस प्रकार से सांसारिक रूप से महत्वाकांक्षी हो जाते हैं। तो ऐसे बहुत सारी कहानियाँ जो है एक रोमांचित कर देने वाली कथा है इस ग्रंथ में, इस पुस्तक में। तो आप ज़रूर ही इसको पढ़ें, इसको ख़रीदें और ख़रीदने के लिए जो मैंने बताया Whatsapp मैसेज करके आप जो है इसको, इसकी जानकारी ले लें और पेमेंट कर कर आप इसको बुक करवा सकते हैं। आप अपना एड्रेस दे सकते हैं, बाई कुरियर आप तक ये पुस्तक पहुंच जाएगी। तो ज़रूर लाभ उठाएं। इसी के साथ मैं अपने विचारों को विराम देता हूं। बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का।